अब बॉर्निंग स्टुडेंट्स यह इस दा चैप्टर 2 नमबर सिस्टम इन नमबर सिस्टम इस ए मैथमेटिकल वे टू राइट नमबर्स नमबर सिस्टम जो है एक मैथिकल वे है जिसके दू हम नमबर्स को लिखते हैं कि कम्प्यूटर जो है वो बाइनरी कोड्स को ही समझता है आप जो भी कुछ लिखते हैं उसमें वो उसको रीड नहीं करता सबसे पहले अगर आप टेक्स्ट वैल्यू दे रहे हो यह नमबर फॉर्मेट दे रहे हो तो वो उसको चेंज करेगा बाइनरी कोड में यानि कि जीरो और बन में तब जाकर वो उसको रीड करता है एक कम्प्यूटर कैन अंडेस्टेंड दा पोजीशनल लंबर सिस्टम और प्लेस वैल्यू नोटेशन वेयर दा वैल्यू ऑफ दा डिजिट डिपैंड्स और इस पोजीशन दा वैल्यू ओफ इस डिजिट इन डंबर कैन बी टिटरमाइन यूजिंग यानि कि उन डिजिट का क्या क्या फोमेट है क्या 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 पॉइंट्स हैं जिसके थूँ वो उसको रीड करता है, फसली डिजिट, फोजीशन अफ इन अ नमबर यानि कि कोई भी नंबर जैसे और जो भी नंबर है उसका क्या पेस है let's us learn about the decimal number system बहुत सारे number systems होते है but either जो है वो हम सिर्फ अभी decimal number system देखें है here is the decimal number system we use decimal number in our day-to-day life यानि कि normal life में भी हम decimal numbers का use करते है जितने भी आप points लिखते हो वो सारे case में जो भी number हम लिखते हैं क्या हो कौन से number होते हैं decimal numbers decimal numbers consist of digits 0 to 9 यानि कि यह जो start होते हैं फिर्ट यह जो जीरो वन तू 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 थी पो फाइफ शेक्स सेवन एट नाइन एन नाइन ओन्ली तो जीरो तू नाइन यह कितने numbers हैं तैन नंबर्स हैं इस तैन डिजिट्स कैन बी यूज़िट इन एनी कॉंबिनेशन तू फॉर्म एनी नंबर्स जैसे कि इनको कंप्लीट करके इन्ही नंबर्स के तू जो भी नंबर्स बनते हैं इस आर कॉल डैसीमल नंबर्स नाइक फॉर एग्जैंपल 608 1711 571 and 2836 next concept the value with the help of the following example तो decimal number system कैसे वाग करता है इसको examples के तू कैसे समझेंगे firstly let's just see how the decimal number 231 231 is formed by using 2,3 and 1 ठीके 2,3 and 1 रूल इनका रूल क्या है the value of each digit increased by 10 times and as we move from right to left इसमें जो भी हम स्टार्टिंग करेंगे लाइक आपकी जो डिजिट है वो 231 है ठीके इसमें जो भी हम स्टार्टिंग करेंगे वो यहां से स्टार्ट करेंगे यानि कि right to left परसले डिजिट से हैं आपकी कि first value है 1 यहां से start करेंगे तो 1 अब 1 की value क्या है कोई रही है तो 0 ही तो है 10 की value मतलब 1 की value 1 है तो this is a 1 into 10 तो 1 into 1 हो गया is equal to 1 and 3 कि यह 10 इसका base क्या है 10 है तो 3 into 10 तो 3 into 10 30 हो गया and 2 क्या है 100 की value में है यानिकि 200 की बेस है 200 तो 2 into 10 की पावर 2 2 into 100 is equal to 200 total values क्या हो गई क्या हो गई आपकी 1 3 & 2 these are the concept of decimal number